वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए। पेपर फोर हो चुका है UPPSC का, मेंस का, ये इसकी पीडीएफ है। अगर आप UPPSC की तैयारी कर रहे हैं तो ये जो हमारा चैनल है studyforcivilservices, इसको तुरंत फॉलो कर लीजिएगा। सारे पेपर जो पुराने सालों के हैं UPPSC के प्री और मेंस के, वो फाइल सेक्शन में मिल जाएंगे। 2022 की तैयारी कर रहे हैं तो इसके मीडिया सेक्शन में जाके पूरी जो पिक्स रिवीजन हम कराते हैं वो लगातार फॉलो करते रहिए। सितंबर 2021 के बाद की सारी पिक फॉलो कर लीजिए। ये डेली क्विज का चैनल है हमारा, इसमें आप फॉलो करते रहिए। बिल्कुल फ्री क्विज कराते हैं अगर आप UPPSC के PCS और aro की तैयारी कर रहे हैं। ये UPPSC का फोर पेपर है, यानी कि ethics वाला पेपर है। इसमें पिछले बार से थोड़ा सा चेंज करने की कोशिश की है, हालांकि मेन जो थीम वो यही है कि आपको जो भी, अ, ऑफिशियल सिलेबस लिखा हुआ है G S one two three four का, उसको बहुत ध्यान से पढ़ना चाहिए। previous year question भी लगाने चाहिए। G S one two three के पेपर में ये चीज़ ऑब्जर्व करी गई कि कई सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर को ही यहाँ पे रिपीट किया गया है या फिर थोड़ी सी भाषा बदल कर रिपीट किया गया है। सबसे इंपॉर्टेंट टास्क होता है UPPSC के मेंस के जीएस पेपर में, पेपर को पूरा अटेम्प्ट करके उसको पूरा लिखना। वहाँ पे प्रेशर काफ़ी ज़्यादा होता है, कई सारी जो है कंडीशन भी इस समय देख रहे हैं आप, वेदर भी थोड़ा सा, अ, गर्म होता जा रहा है और उसमें लगातार इतने शब्द लिखना ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसके लिए आपको लगातार आंसर राइटिंग की जरूरत पड़ती है। मैक्सिमम क्वेश्चन जितने भी आए हैं G S one two three four A से और हिंदी अभी तक जितने पेपर हुए हैं, इसी में studyforcivilservices में हमने कभी काफ़ी काम किया है, काफ़ी सारा। अ, हमारे कई सारे फ्री इनिशिएटिव चलते हैं मेंस के, विद मॉडल आंसर भी हम लगातार कर रहे हैं। हम पहले हाई यील्ड हम सीरीज लाए थे, उसमें कई सारे क्वेश्चन देते थे, प्लस एक क्वेश्चन वाली सीरीज अभी हमने चालू की, उसमें भी लगातार दे रहे हैं। ज़्यादातर क्वेश्चन आप उससे अटेम्प्ट कर सकते थे, इसीलिए हम previous year question भी बनवाते रहते हैं आपके लिए। अब हम क्या करेंगे, G S one two three four का जो UPPSC का आया, इन सबको मिला के दो हज़ार अठारह उन्नीस बीस इक्कीस की पूरी सीरीज लाने जा रहे हैं विद मॉडल आंसर। ये कुछ क्वेश्चन आए जो कि काफ़ी ज़्यादा रिपीटेड है। इंडिविजुअल जो मोरलिटी है, इसका, अ, पब्लिक लाइफ पे क्या, अ, जो है निर्णय पे क्या फर्क पड़ता है, मतलब ये जो इंडिविजुअल मोरलिटी है इसका क्या प्रभाव है लोक जीवन के निर्णय पर, ठीक है। ये पहला क्वेश्चन है। ये वाला क्वेश्चन ये पहले से रिपीटेड है, क्या क्या एसेंशियल वर्च्यूज हैं, अ, जो कि आइडियल ह्यूमन एथिकल बिहेवियर के लिए इंपॉर्टेंट हैं, रिस्पॉन्सिबल हैं महात्मा गांधी जी के अनुसार। ये गांधी जी के अनुसार कौन से ऐसे जो है आवश्यक सद्गुण हैं जो एक आदर्श मानवीय नैतिक व्यवहार के लिए उत्तरदायी होते हैं, यहाँ पे डिस्कस करना है। एक और चीज़ यहाँ पे समझनी जरूरी है, देखिए 125 वर्ड के क्वेश्चन आते हैं या 200 वर्ड के क्वेश्चन आते हैं। इसमें जो लिखा होता है ना, कई बार ये डिस्कस लिखा होता है, कई बार इलुसिडेट लिखा होता है, कई बार क्रिटिकली एक्सप्लेन लिखा होता है, कई बार एनालाइज लिखा होता है। इन शब्द का मतलब होता है क्वेश्चन जब भी जो भी मेंस में जो जैसा जितना पूछा जाए उतना ही करना होता है, अगर मैक्सिमम मार्क्स आपको चाहिए तो, क्योंकि वहां पे वैसे भी टाइम लिमिटेशन भी है और शब्द लिमिटेशन भी है। जितना यहाँ पे दिया गया है, जितना पूछा गया है, सबसे बढ़िया तरीका यही कि क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ें कि एक्चुअली क्वेश्चन क्या पढ़ रहा है, क्या पूछ रहा है। ये नहीं कि बस उसमें एक आपने पढ़ा कि अच्छा इंडिविजुअल मोरालिटी तो चलो इसी पे लिख दो। अरे भैया ये देखो कि उसमें पूछ क्या रहा है, उसका क्या प्रभाव पूछ रहा है लोक जीवन के निर्णयों पर। तो जो पूछा गया है, जैसे पूछा गया है उतना ही बताना है, फालतू लिबिर लिबिर किए बिना।
चलिए और क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे करप्शन से रिलेटेड क्वेश्चन आया, ये कई बार पूछा गया, ये पहले भी, बस ये है कि हर बार भाषा थोड़ी थोड़ी बदलते हैं, तो भाषा जैसे जैसे बदलती है, जैसे जैसे शब्द क्वेश्चन के मतलब जो क्वेश्चन के टाइप्स बदल जाते हैं कुल मिला के। अब यहाँ पे क्या कह रहा है, उसने खुद ही एक चीज बताई कि भ्रष्टाचार जो है सरकारी राजकोष का दुरुपयोग है, प्रशासन की क्षमता और राष्ट्रीय विकास में बाधा उत्पन्न करने का कारण है। इस कथन के परिप्रेक्ष्य में सार्वजनिक जीवन में भ्रष्टाचार रोकने के उपाय बताने हैं। क्या क्या आप सजेशन दे सकते हैं? इसमें कई सारे उपाय तो वो होते हैं जो आर्टिकल्स में आते रहते हैं, कुछ उपाय ऐसे भी हो सकते हैं जो आप अपनी इंडिविजुअल ओपिनियन भी दे सकते हैं। बस ये ध्यान रखिएगा, रेडिकल ओपिनियन नहीं होनी चाहिए। हमेशा जब भी आप सिविल सर्वेंट बनने जा रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेटर बनने जा रहे हैं, सारी चीजें आपकी न्यूट्रल होनी चाहिए, ठीक है। फिर ये वाले कुछ डायरेक्टली क्वेश्चन है, एथिकल गवर्नेंस का क्या जो है रिलेवेंस है और civil services के कॉन्टेक्स्ट में प्रोबिटी क्या होती है, ये सब पहले के क्वेश्चन है। ये एक क्वेश्चन आया ये केस स्टडी वाला कि भैया एक पीसफुल प्रोटेस्ट हो रही थी, हालाँकि इसमें लिखा हुआ है कि दुग्ध व्यवसायियों द्वारा, लेकिन अगर आप देखें तो लेटेस्ट में ऐसी कुछ प्रोटेस्ट हुई है कि स्टूडेंट की भी प्रोटेस्ट हुई थी, उसमें भी आप उससे भी कॉन्टेक्स्ट यहाँ पे ले सकते हैं कि उसमें एसपी ने क्या बोला कि अपने पुलिसकर्मियों को कि भैया किसी को हिंसा ना करने देना, वायलेंस मत करने देना। लेकिन वो कहते हैं कि अगर कोई ज़्यादा मतलब उछले, एक तरह से ये वही बात है कि वो कहते हैं कि यदि आवश्यकता हो तो उन्हें पाठ पढ़ा दें, समझ रहे हैं। मतलब उन्होंने बोला कि भैया कोई वायलेंस ना करे और अगर जरूरत पड़े तो एक उनको ऐसा लेसन जो है दो कि वो याद रखें हमेशा। तो पुलिस जो कर्मी था उसने क्या किया कि वो एक, एक जो है बंदा जो भीड़ थी उससे बहस की और फिर उसकी पिटाई कर दी, कूट, कूट दिया उसको। अब ये कह रहा है कि वो बंदा जो पुलिस वाले ने जिसने कुटाई कर दी वो कह रहा है कि भैया हमको तो एसपी ने बोला था, ठीक है, एसपी ने हमको बोला था कि पाठ पढ़ाना है इनको। तो उसने एसपी ने कुछ और बोलने की कोशिश करी, उसने कहा कि भैया वायलेंस ना करने देना और अगर वायलेंस करने की कोशिश करें तो पाठ पढ़ाना है। लेकिन यहाँ पे उसने पूरी बात नहीं समझी, उसी के लिए यहाँ पे आपको ये करना है, कमेंट करना है दोनों के एथिकल बिहेवियर पे, एसपी के भी और जो पुलिस ऑफिशियल्स के भी, इस ये जो ऊपर जो इंसिडेंट हुआ है। आप होते तो क्या करते, जल्दी से कमेंट करके बताइए। ये वाला क्वेश्चन बिल्कुल रिपीटेड है, एटीट्यूड के बारे में पूछा गया, एप्टीट्यूड और एटीट्यूड ये यूपीएससी में आ चुका है सीसेट में क्वेश्चन। इंपैथी डायरेक्ट क्वेश्चन है, हमने कराया हुआ है हाई यील्ड के सीरीज में, सारे प्रूफ हमने दिए हुए हैं टेलीग्राम के चैनल में, आप देख सकते हैं जाके। इमोशनल इंटेलिजेंस, ये भी एक तरह से देखिए, ये जितने भी शब्द होते हैं जो जीएस पेपर फोर के एक्चुअली ये सिलेबस में लिखे हुए हैं, इनका मतलब जानना बहुत जरूरी होता है, ठीक है, क्योंकि उससे डायरेक्ट क्वेश्चन बनते हैं, जब आप उसका मतलब ही नहीं जानेंगे तो समझ ही नहीं पाएँगे। इसीलिए जो शब्द लिखे हुए हैं जितने भी ऑफिशियल सिलेबस में वन टू थ्री फोर में, उनको समझिए, उनको उनकी समझ बहुत जरूरी है, बेसिक अंडरस्टैंडिंग जरूरी है। हमारा दो हज़ार बाईस का दो हज़ार इक्कीस का भी मटेरियल वाला कोर्स होता है, उसमें बेसिक मटेरियल हम देते हैं, उससे इतना हो जाता है कि आपकी अंडरस्टैंडिंग क्लियर हो जाती है। लेकिन मेन्स में भैया सबसे इंपॉर्टेंट चीज है answer writing. फिर ये है कि कैसे ये जो लोक सेवक होते हैं, कैसे मतलब इनके अंदर टॉलरेंस और कंपैशन पोषित किया जा सकता है, ठीक है, इसमें आपको ओपिनियन देनी है अपनी। फिर दूसरा ये है कि डिफ्रेंशिएट करना है ऑब्जेक्टिविटी और डेडिकेशन और स्ट्रक्चर और फंक्शन ऑफ एटीट्यूड, मतलब एटीट्यूड से रिलेटेड फिर से क्वेश्चन आ गया। फिर ये सेक्शन बी है, इसमें बारह बारह नंबर के ट्रेडिशनल वैल्यू क्या क्या है इंडियन सोसाइटी की और मॉडर्न वैल्यू से कैसे ये डिफरेंट है, एक्सप्लेन करिए। एथिकल परवर्सन्स क्या है, मतलब नैतिक विकृतियाँ क्या क्या है प्राइवेट सेक्टर की, नैतिक जीवन के तीन विकल्पों का वर्णन कीजिए। फिर ये जो आजकल का एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम है, इसमें क्वालिटी सर्विस डिलीवरी के लिए क्या वर्क कल्चर में चेंज जरूरी है, इसमें आपको जो है आंसर करना है आर्गुमेंट के साथ। अच्छा, किस कॉन्टेक्स्ट में पूछा होगा गवर्नमेंट ने, जरा कोई कमेंट करके बताइए कौन सी ऐसी करंट की न्यूज चल रही, क्यों पूछ रही है ये गवर्नमेंट। देखिए ये सारे क्वेश्चन का एक पर्पस तो जरूर होता है गवर्नमेंट या फिर जो आयोग है। आप ये देखिए कि ये वही चीजें पूछ रहे हैं ज्यादातर जो ज्यादातर न्यूज में आती रहती हैं, न्यूज में बार बार इन पे आर्टिकल आते रहते हैं। कोई बता सकता है किस चीज से रिलेटेड है ये? फिर इसके बाद है भैया जुडिशियल कंट्रोल क्या नेसेसरी है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में, क्या क्या जो है वेरियस पॉसिबल फॉर्म्स हो सकते हैं जुडिशियल कंट्रोल के पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की, ये हमने बिल्कुल आईएल में कराया हुआ है। फिर इसके बाद एक केस स्टडी आ जाती है। ये केस स्टडी में क्या है कि भैया राम मूर्ति एक सरकारी कर्मचारी है और उनके बूढ़े माता पिता उनके साथ वो इंदौर में रहता है। एक दिन भ्रमण के दौरान उसने 11 वर्ष के एक अनाथ बालक के से उसकी मुलाकात हो जाती है। 11 वर्ष से ध्यान रखिएगा, ये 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 जो लिखी हुई है ना, ये इसका भी एक पर्पस है। फिर वो क्या है, उसको देखता है कि बड़ी जो है दयनीय स्थिति में है, बेघर बालक है, कोई उसके देखभाल करने वाला नहीं था। तो राममूर्ति जो सरकारी कर्मचारी, सरकारी कर्मचारी, दो चीजें ध्यान रखने वाली हैं। उस बालक को घर ले आते हैं, प्रस्ताव देते हैं कि भैया आप हमारे माता पिता की सेवा करो, देखभाल करो, तो आपको जो है दैनिक मजदूरी मिलेगी, ये भी इंपॉर्टेंट चीज है, और शिक्षा की भी व्यवस्था करेंगे। तो ये कुछ चार पांच कीवर्ड्स हैं जहां पे आपको फोकस करना है पूरे क्वेश्चन को। अब आपको बताना है कि भैया राममूर्ति का क्या क्या जो है ये नैतिक दृष्टिकोण से राममूर्ति के आचरण का मूल्यांकन करिए, ठीक है। आप लिख, लिख के दिखाइए इसमें कैसे क्या क्वेश्चन लिखेंगे आप, हम बिल्कुल बाकायदा इसका मॉडल आंसर के साथ जल्द देंगे। दो हज़ार अठारह उन्नीस बीस इक्कीस चारों मिला के देंगे। मोरल, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है मोरल और पॉलिटिकल एटीट्यूड ह्यूमन का क्या होता है, कैसे आप जस्टिफाई करेंगे प्रेजेंट पॉलिटिकल सिनारियो में। समझ रहे हैं कि क्या चीज पूछ रहा है इसमें। किसके बाद सेवनटीन है रूट कॉज क्या है, जेंडर रिलेटेड निगेटिव एटीट्यूड, और क्यों ये इतना रिजिड है। फिर नेक्स्ट है इसमें क्या क्या फैक्टर्स हैं जो कि इन्फ्लुएंस करते हैं इंडिविजुअल का एटीट्यूड फॉर्मेशन में, ठीक है, जो सोशल प्रॉब्लम्स होती हैं, और इसमें बाकायदा एग्जाम्पल दे के समझाना है। फिर नेक्स्ट है इसमें ऑब्जेक्टिविटी और डेडिकेशन, ये नीड ऑफ द आवर है, ये समझ लीजिए कि लोक सेवाओं में वस्तुनिष्ठा और निष्ठा समय की मांग है ये, ठीक है, इस कथन को सिद्ध करना है। फिर एक केस स्टडी आ गई। यहाँ पे क्या है भैया, राजीव एक प्रवासी श्रमिक था, मतलब माइग्रेंट लेबर था, और एक दिन वो साइकिल से रोड पे जा रहा था, एक कार ने उसकी साइकिल को धक्का मार दिया, टक्कर हो गई। फिर राजीव ने कार चालक को कार से बाहर खींच के निकाला और उसे गालियां देने लगा। कार चाली जो मतलब कार चला रहा था उसने छुरा निकाला और छुरे से राजीव पे तीन चार बार जो है भोंका उसने और भाग गया। और ज़्यादातर लोग जब ऐसा एक्सीडेंट होता है एक्चुअली, तो देखिए इसमें समस्या ये भी है कि अगर आप मान लीजिए उसको अस्पताल पहुंचाने की कोशिश करेंगे तो उसमें यह है कि जो अथॉरिटी है, ये इतना ज़्यादा रेड टेपिज्म है, इतनी ज़्यादा हमारा सिस्टम यहाँ पे ख़राब है कि अगर आपने मान लीजिए एक जेन्युइन आपका रीज़न है, ठीक है, जैसे मैं अभी मेरे साथ भी ये इंसिडेंट हुआ, मैं कश्मीर फाइल्स देख के आ रहा था मूवी, हमारी पूरी टीम थी, तो एक रास्ते में एक बंदा का एक्सीडेंट हो गया था और उसके बाइक से वो लड़ गया था शायद यहाँ मेट्रो के पोल से कानपुर में ही। अब वो बेचारा, वो उसकी बाइक अलग पड़ी थी और वो अलग पड़ा, बीच रोड पे एकदम तड़फ रहा था, उसके खून काफ़ी देर से बह चुका था, आधा घंटा हो चुका था। हम लोगों ने जैसे ही देखा उसको, मैंने तुरंत गाड़ी रुकवाई और उससे बोला कि चलो इसको हॉस्पिटल में एडमिट करते हैं, जबकि सामने हॉस्पिटल था, जस्ट आप क्रॉस करो तो ज़्यादा से ज़्यादा पचास से सौ मीटर पे हॉस्पिटल था। तो पूरी टीम ने हमारी उसको हॉस्पिटल में वहाँ पे एडमिट किया, उसकी बाइक को जो है तुरंत पुलिस को बुलाया, बाइक को हैंडओवर किया। उसके बाद भी आप ये समझिए कि पुलिस वालों ने बाकायदा हमारे जो है वहाँ पे गाड़ी के वो कैमरे का वो लेने लगे कि भैया इनको अभी देख लो, ये सबकी फ़ोटो खींच लो। इस तरह से जो बिहेवियर होता है ना, ये बड़ा ख़राब है। अब आप समझिए ये कि जैसे मैंने तो किसी तरह मैनेज किया, लेकिन हमारी टीम वाले ज़्यादातर लोगों का ही हिम्मत था कि सर इन सब चीज़ों में नहीं पड़ते हैं हम, क्योंकि फिर ये लोग हमारे पास आएंगे, फिर ये बुलाएंगे, फिर ये कार्रवाई करेंगे तो हमारे काम में डिस्टर्ब होगा। ज़्यादातर में यही समस्या है। समस्या ये कि अगर आप मान लीजिए इसमें जबकि एक लॉ भी पास हो चुका है कि आप किसी को अगर कोई एक्सीडेंट वाला है और उसकी हेल्प करेगा कोई तो उसको परेशान नहीं किया जाएगा। लेकिन जो सिस्टम है वो ऐसा ही है, पुलिस वालों को खुद कोई काम ज़्यादातर लोगों को नहीं करना होता है, रात में सब अपने अपने में रहते हैं, जबकि उनकी ड्यूटी ही इसलिए लगाई गई है। तो वो चाहते हैं कि भैया जो पब्लिक है वो कर भी दे, सब बढ़िया जो है हेल्प भी कर दे, लेकिन फिर वो पब्लिक को ही परेशान करें, क्योंकि उनको कुछ ना कुछ जो है मिल नहीं पाया, ये वाली चीज़ है। अब यहाँ पे खैर ये तो एक नॉर्मल एग्जाम्पल मैंने दिया, यहाँ पे आप ये समझिए कि अगर ऐसा हो जाता, देखिए यहाँ पे क्या है, तमाशबीन ने राजीव को अस्पताल पहुंचाने में देर की और बहुत ज़्यादा खून बह गया उसमें। उस दिन जो हम लोग के साथ हुआ था, अगर हम लोग भी उसको छोड़ देते तो शायद वो मर जाता, लेकिन फिर हमने हॉस्पिटल को बाकायदा जो है सबमिट किया उसको, प्लस पुलिस वाले को टेक ओवर किया कि आप ये फ़ोन रखिए, आप अपना बाइक रखिए, और उनके पेरेंट्स से उसकी बात कराई कि अब आपकी जिम्मेदारी है। तो ये वाली केस में आप क्या करते हैं? अब देखिए इसमें यही यहाँ पे चीज़ है, राजू के स्थान पर होते तो आप कार चालक की इस गैर जिम्मेदार ड्राइविंग के प्रति क्या करते? और इस प्रकार की सड़क दुर्घटना और दुर्घटना पीड़ित के प्रति लोग बहुधा उदासीन और निष्क्रिय अभिवृत्ति का प्रदर्शन करते हैं। बिल्कुल ये सही बात है, मतलब बिल्कुल आप रियल रियल लाइफ एग्जाम्पल से देख सकते हैं ये। अब उस बाइक वाले के साथ क्या हुआ वो हमें नहीं पता था, क्योंकि आधे घंटे तक वो तड़प रहा था। हमने देखा ये कि वो जो है एक साइकिल वाला वहाँ पे खड़ा था, उसने पूरी बात बताई, तो वो बेचारा खड़ा देख रहा था कि अकेला था वो, वो भी उसकी मदद करना चाहता था। बहुत कम लोग होते हैं ऐसे कि अगर आपका रोड में एक्सीडेंट हो जाए तो लोग मदद करने के लिए रुकेंगे, क्योंकि लोगों को एक तो ये है कि कुछ लोग मान लो ये तो सोचेंगे कि चलो हेल्प कर दिया, लेकिन उनको डर ये है कि कहीं उनकी आप उन्होंने आपकी हेल्प की और फिर उनको पुलिस के चंगुल में फंसना पड़ेगा। तो ये एक सबसे बड़ी समस्या है। आपको यहाँ पे बताना है, खैर वो वाली तो अलग कहानी है, राजीव के बारे में बताना है यहाँ पे इसके क्या कॉजेज हो सकते हैं, क्या इसके निवारण के उपाय हो सकते हैं। तो ये है कुल मिला के पेपर जो है जैसा है यही सामने है। टेलीग्राम में हमने सारे प्रूफ दे रखे हैं study for civil services में। इतना है, अगर आप यूपीपीएससी की तैयारी करते हैं तो प्री mains interview पूरा निकल सकता है, सिर्फ study for civil services को फॉलो कर लीजिए बस। एक जगह को मटेरियल को लेकर दस बार पढ़ना है, दस जगह के मटेरियल को लेकर पीएचडी नहीं करनी है। सिलेक्शन लेना है तो सिर्फ study for civil services को फॉलो करिए, और अगर पीएचडी करनी है तो दस जगह के मटेरियल पढ़िए। ऑल द बेस्ट, जय।